मुझे लग रहा है कि wind energy sector में बहुत सारे changes आ चुके हैं और सुजलान एक काफी बड़ा player है सबसे बड़ी बात सुजलान का जो करजा है वो काफी significantly कम हो चुका है अभी जो इन्होंने हाली में preferential issue किया यहाँ पे एक अच्छी बात थी कि बड़े निवेशक जैसे परम capital काफी बड़े अच्छनाई यहाँ पे एंटर कर चुके है सबसे बड़ी बात company के पास अभी order book कम से कम next 12 to 15 months की है अभी execution का समय है तो मुझे लग रहा है कि अगर सुजलान यह orders बहुत ही तेजी से execute करती है तो मेरी ख्याल से stock में re-rating आने की और भी संभावना है मैं समझता हूँ कि अभी कुछ 24-25 रुपया है अगर सही सब कुछ ठीक चला तो करीबन 34-35 का भी target price मिलेगा लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पे भी मैं यही कोंगा आठ रुपय से यह share 25 रुपया हो चुका है तो almost 300 रुपय का return हमने देखा है पिछले वाल जब company ने rights issue किया था तो थोड़ा सा अगर correction यहाँ पे मिलता है तो margin of safety investors के लिए काफी अची रहेगी तो definitely buy on decline वाला counter है खरीदने का अगर मन किसी ने बनाया इस price पे तो कम से कम 12-15 मेने का time frame रखे 34-35 looks to be very much possible based on the data points बजाज हैं दुस्तान में बहुत समय के बाद एक uptrend आपको देखने को मिला है हाला कि यह earlier करजा के कारण थोड़ा सा underperform कर रहा था मेरे ख्याल से यहाँ पे भी मैं यही कोंगा कि fresh खरीदारी lower level पे करीदे क्योंकि ऐसे stocks में already हमने 500-200% की upside देखी है जबी भी निवेशक ऐसे stocks खरीदता है तो आपको beginning of the cycle पे यहाँ पे अगर आप entry करें तो आपको मुनाफ़ा जादा होता है तो current price पे hold करिए अगर थोड़ा सा stock correct होता है कोई भी current से तो यहाँ पे फिर खरीदने के मोके बनेगे यहाँ पे भी मैं एक होंगा कि करीबान 28-30 का एक पहला target रहेगा बट यहाँ पे risk reward तब अच्छा बनेगा जब आप निचली लेवल पे थोड़ा सा करीद होगे तब entry level आपके लिए अच्छा पैसा बना कि देगी currently जिन्होंने खरीद है उनको hold करने की रहेगा इनों बैंक्स लंबी अबदी के लिए काफी अच्छी है प्लस ओर आल जो banking के metrics है वहाँ पे देखने को मिला है तो करीबन 29-30 का यहाँ पे target price आप मानके चल सकते हो South Indian Bank में और धनलक्षमी बैंक में भी हमने देखा है कि यह basically south based bank है इनका जाधतर network South India में लेकिन numbers मेरे ख्याल से जून के quarter में काफी दमदार आगे तो यहाँ पे भी 27-28 का target price लेकि यहाँ पे खरीदे हालांकि stock थोड़ा चला है लेकिन काफी low price stock है और हमको लग रहे है कि आने वाले 2-3 quarters भी काफी मजबूत रहेंगे रही बात yes bank के ओपर तो मनेश देखे मुझे लग रहे है कि यह बैंक में बहुत negative surprise लोगों को पास में दिया है इसको recover करने में थोड़ा समय लगिया तो 16 रुपया भी जो चल रहा है मेरी ख्याल से अगले साल देड़ साल का नजरी आए तो ही यहाँ पे hold करे फ्रेश खरीदारी अगर किसी को करनी है तो यह time frame ध्यान में रखे क्योंकि at least in the very near time कोई बड़ा trigger yes bank में दिखनी रहे तो यह समय का है तो hold करने के सलावल के अधन लक्ष भी बैंक जो है पसंद आता है अविनासवर को वो खरदारी करके चल सकते हैं वजबुती देखने को मिसकती है एक साथ करने के हिसाब साब को रखना है खड़ितारी करते है तो अठाई सूपय तक का लक्ष देखने को मिस सकता है अलोग इंडस्ट्री तो काफी पॉजिटिव है लेकिन अभी जो ट्रेंड है प्रोफिटिबिलिटी का वो काफी दबाओ में है तो मेरी ख्याल से देखें इस लेवल पे इमेडिटली इन्वेस्ट ना करें क्योंकि मुझा लग रहा है कि शायद और एक दो कौटर स कंपनी प्रोफिटिबिलिटी दिखाएगी नहीं दिखाएगी यह कहना मुश्किल है मेरी ख्याल से उसके बजाए कोई दूसरे अगर टेक्टाइल कंपनी में आप निवेश करते हो जैसे कि अर्विंध है अर्विंध फैशन्स है यहां पर मुझे लग रहा है कि अच्छी इनों डिजिटल केबल के कारोबार में काम करती और मैं बैलन्सीट देख रहा था 23 के लिए यह बिल्कुल करजा मुख्त है और मुझे लग रहा है कि जिस प्रकार के नमबर्स इनोंने पिछले साल के लिए रेकॉर्ड किया है पहले कौर्टर भी काफी अच्छा है तो यहा अच्छी कासी रिस्क रोड आपको करेंट लेवल भी मिल सकती है खरदारी करने के सब्सक्राइब करें लिए कंपनी थी बहुत अच्छा इटाम देखने को नहीं मिला था और कई दर्शक यह जानना चाहरा है कि क्या करना चाहिए इंश्यों में 25 रुपे से काम का है तो क्य अब देखने को नहीं सकता है यह कंपनी 22 रुपे से अभी 12 रुपे हो चुकी और इस कंपनी का मैं फिनांशल देख रहा था पिछले तीन साल से कंपनी कोई भी ऑपरेटिंग कैश लो नहीं बनाती जैसे मैंने आपके चैनल पर का है कि देखे सिर्फ प्रॉफिट आफ्ट यहां पर मुझे लग रहा है कि इतना बड़ा एक्सपांशन जब कंपनी ने अनौन्स किया है तो और भी शायद इक्विटी डिलूशन हो सकता है तो मेरे ख्याल से काफी दूसरे अस्चे विकल्प है जो हमने अभी आपके शोपे बता है तो वहां पर पैसा लगा है क्यों बहुत चोटी है और लगातार हम देख रहे हैं कि नतीजे नंबर आने के बहुजूद मार्केट्स को यह नंबर्स यह नो का अट्रैक्टिव नहीं लग रहे है स्टॉक का वैलुशन जो है वही का वही है तो मेरी क्याल से देखे काफी समय से अगर कर रहा है तो मेरी क्याल करजा मुक्त है कंपनी के नंबर्स अच्छे हैं लेकिन फिर भी स्टॉक चल नहीं रहा है तो मेरी ख्याल से इनों दूसरे कोई फिंटेक कंपनी में अगर आप निवेश करें तो अच्छा रिस्क वाट मिलेगा मैं इसको इस प्राइस पे नहीं करीद होगा ने बिलकुल अगर कोई 12-15 मेने का व्यू लेता है क्योंकि इस लेवल से तो रिस्क रिवाट बहुत ही अच्छा लग रहा है काफी इनो अट्रेक्टिव लेवल पे स्टॉक है हाला कि आपने कहा कि 44 परसेंट बड़ा है बड़ अगर आने वाला साल की और बूक और एक्जीकुशन तो 19-20 रुपे के लिए इसमें एक छोटी पोजिशन आप बना सकते हों